Delhi की सियासत की एक कहानी जो शुरू होती है 13 सितंबर से, जब मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal Tihar जेल से जमानत पर बाहर आए। 15 सितंबर को उन्होंने ऐलान कर दिया कि 48 घंटे के अंदर वो इस्तीफा दे देंगे और 17 सितंबर को उन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। वही इस्तीफा जो साल 2022 से बीजेपी लगातार मांग रही थी जब से शराब घोटाले के आरोप लगे थे। वही इस्तीफा जो 21 मार्च को Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद मांगा गया और वही इस्तीफा जो Arvind Kejriwal के जेल में रहते हुए विपक्ष लगातार मांग रहा था। मगर सवाल ये कि आखिर जेल से बाहर आने के बाद Arvind Kejriwal को ऐसा क्यों लगा कि उन्हें इस्तीफा देकर अब जनता की अदालत में जाना चाहिए? क्योंकि भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे Arvind Kejriwal ईमानदारी के सर्टिफिकेट की तलाश में जनता के बीच तो अब जाएंगे, मगर क्या ये वाकई ईमानदारी की अग्नि परीक्षा होगी या फिर कोई और रास्ता नहीं था इसीलिए ये इस्तीफा दिया गया? इन तमाम सवालों के बीच, और ये सवालों की बड़ी लंबी फहरिस्त है जिनका जवाब हम आम आदमी पार्टी की राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता priyanka kakkar से लेंगे। प्रियंका जी, सबसे पहले तो बहुत स्वागत है आपका Dainik Jagran पर।
Thank you.
मैं सबसे पहला सवाल तो यही करना चाहूँगा कि 177 दिन तक तत्कालीन मुख्यमंत्री Delhi के Arvind Kejriwal जेल में रहे, उन्होंने जेल में रहकर इस्तीफा देने का क्यों नहीं सोचा? क्योंकि वो 177 दिन में भी उनका ईमानदारी और उनका ज़मीर जाग सकता था। जब वो जमानत पर बाहर आए तब उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया?
पहले तो मैं आ, इस पर आपसे डिसएग्री करती हूँ कि ज़मीर जाग सकता था।
जी।
ज़मीर उन, उनका ज़मीर हमारे देश में सबसे ज़्यादा जागा हुआ है, इफ एनीथिंग।
जी।
देखिए, उस टाइम पर क्या था कि भाजपा ने हर संभव प्रयास किया था कि वो किसी भी तरीके से आम आदमी पार्टी को क्रश करें।
जी।
उन्होंने ना सिर्फ आम आदमी पार्टी बल्कि बाकी ऑपोजिशन रूल्ड स्टेट्स के भी मुख्यमंत्रियों को जेल में डाला। आम आदमी पार्टी को उन्होंने सीबीआई, ईडी द्वारा क्रश करने की कोशिश की। आम आदमी पार्टी के खिलाफ उन्होंने वोट चोरी, भाजपा ने वोट चोरी की प्रयास किया जो पकड़ा गया।
हम्म।
आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डाला। उनकी मंशा थी कि किसी भी तरीके आम आदमी पार्टी को क्रश कर दो, क्योंकि Arvind Kejriwal जी से मोदी जी को डर लगता है, क्योंकि Arvind Kejriwal जी की ईमानदारी या नीतियों का मुकाबला मोदी जी नहीं कर सकते। तो उस टाइम पर अगर इस्तीफा दे देते तो ये एक मैसेज होता पूरे देश को, ये एक मैसेज होता सारे ऑपोजिशन रूल स्टेट्स को कि भाजपा तुम पे झूठे आरोप लगा देगी, पीएमएलए जैसे संगीन प्रावधानों में फंसा देगी, तुम्हें जेल भेज देगी, तुम इस्तीफा दो और तुम्हारी सरकार गिर जाएगी।
जी।
तो ये तो भाजपा के मंसूबे पूरे हो जाते।
जी।
तो उस टाइम पर इस्तीफा देना इसलिए उनको मंजूर नहीं था। आज उन्होंने अपनी शर्तों पे एक तरह से कह सकते हैं इस्तीफा दिया, क्योंकि वो बहुत आहत हुए इस बात से कि जब सुप्रीम कोर्ट ने जबकि ये कह दिया कि सीबीआई एक केज तोते की तरह काम कर रहा था, बेल देते समय सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा अपने ऑर्डर में लिखा कि ऐसा प्रतीत होता है कि सीबीआई ने सिर्फ इसलिए अरेस्ट किया ताकि ईडी केस में मिली बेल में Arvind Kejriwal जी बाहर ना आ पाए।
हम्म।
ईडी कोर्ट में जब उनको बेल मिली थी पहले, तो ईडी कोर्ट ने भी लिखा कि Arvind Kejriwal जी के खिलाफ कोई प्रमाण नहीं है, ये ऑर्डर में लिखा है बाकायदा। ऑर्डर में ये भी लिखा है कि ईडी द्वेष की भावना से काम कर रही थी। ऐसी टिप्पणियां हुई हैं देश की एजेंसी के खिलाफ जो रिकॉर्डेड है ऑर्डर में, और तब बेल मिली Arvind Kejriwal जी को। फिर भी Arvind Kejriwal जी ने अपना पद त्याग दिया क्योंकि वो राजनीति में किसी पोस्ट के लिए नहीं आए थे, वो उनको किसी कुर्सी का, किसी मटेरियल थिंग का मोह नहीं है, वो तो वो बहुत पहले त्याग चुके थे। उनके पास कमिश्नर की नौकरी थी, उन्होंने वो छोड़ी। कमिश्नर की नौकरी भी बहुत, मतलब आईआरएस कमिश्नर की नौकरी बहुत टॉप पोस्ट होती है, उन्होंने वो छोड़ी और जाकर Delhi की झुग्गियों में काम किया, उनके बीच रहे, देखने को कि क्या ऐसे मुद्दे हैं जो एक कॉमन मैन को अफेक्ट करते हैं, और फिर उनका सोल्यूशन निकाला जैसे ही वो सीएम बने, जैसे मुफ्त बिजली दी इत्यादि सर्विसेज दी, जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे।
आईआरएस कमिश्नर जी।
तो Arvind Kejriwal जी ने कहा कि मैं अग्नि परीक्षा दूंगा, चाहे भले ही मुझे सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने बेल देते समय इतनी अच्छी टिप्पणियां की हैं, पर उन्होंने अपनी कुर्सी छोड़ दी क्योंकि उनको जनता से ही ईमानदारी का सर्टिफिकेट चाहिए। एक ईमानदार व्यक्ति के लिए क्या होता है कि आप उसके नाम पर कीचड़ फेंको तो उसको वही आहत करेगा, वो आ, पैसे तो उन्होंने कमाए नहीं, तो बस इसी वजह से उन्होंने ये अग्नि परीक्षा देने की सोचा है। अपनी जनता के बीच में जाएंगे, जनता से पूछेंगे कि अगर ईमानदार हैं तो वोट दो। ऐसा करने की कितने भाजपाइयों में हिम्मत है ये भी देखिए।
आपने अग, हम्म,
कोई कह सकता है ईमानदार है तो वोट दो, एक वोट नहीं पड़ेगा, सबकी जमानत जब्त हो जाएगी भाजपाइयों की।
आपने अग्नि परीक्षा का भी जिक्र किया, ईमानदारी की अग्नि परीक्षा, वो तो मुख्यमंत्री रहते हुए भी दी जा सकती थी, उसके लिए इस्तीफा देना क्यों जरूरी था?
देखिए, Arvind Kejriwal जी ने ना हमेशा जनता के लिए काम किया है, जनता के बीच रहकर काम किया है। हमारा आम आदमी पार्टी का मॉडल भी पार्टिसिपेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, तो उनको अपनी जनता के बीच ही जाना था उनको।
जी।
और ये यही तो फर्क है आम आदमी पार्टी और किसी और पार्टी में कि एक मुख्यमंत्री जिनके पास बेल आ गई थी, जिनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने, ईडी कोर्ट ने इतनी अच्छी टिप्पणियां कर दी और फिर बेल दी, उसके बावजूद उन्होंने छोड़ दिया।
जी।
यही तो फर्क है। आ, कोई भी और भाजपा से होता या किसी भी और पार्टी से होता, आप सोचिए वो ऐसा करते क्या कभी? तो Arvind Kejriwal जी अपनी जनता से ही ईमानदारी का सर्टिफिकेट लेकर चौथी बार मुख्यमंत्री बनेंगे।
आपने बताया कि जनता के बीच जाएंगे, तो जैसा कि बीजेपी आरोप लगा रही है, विपक्षी पार्टी आरोप लगा रही है कि टाइमलाइन थोड़ी सी उन्हें मैच नहीं लग रही, क्योंकि चुनाव का वक्त है, दिल्ली में चुनाव होने वाले हैं, हरियाणा के चुनाव ऑलरेडी अपने चरम पर पहुंच चुके हैं, ऐसे में जनता के बीच वो सहानुभूति बटोरने की कहीं ये चाल तो नहीं आम आदमी पार्टी की?
देखिए, मुझे लगता है प्रधानमंत्री मोदी को भी इस्तीफा दे देना चाहिए अगर ऐसे सहानुभूति मिलती है तो। तो वो तो बहुत साफ बोले हैं कि जनता के बीच में जाऊंगा, सब कुछ उन्होंने त्याग दिया, कुर्सी त्याग दी, उन्होंने आ, उनको सिर्फ चाहिए कि वो अपनी जनता के बीच में जाएं और उनसे पूछें कि भाई तुम्हें लगता है कि फ्री बिजली देना गुनाह है क्या, अच्छी शिक्षा देना गुनाह था क्या, अच्छा अस्पताल, अच्छे इलाज देना गुनाह है क्या, महिलाओं को मुफ्त बस यात्रा देना गुनाह है क्या, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा देना गुनाह था क्या। तो अब वो जनता से ही सर्टिफिकेट लेकर आएंगे, तभी दोबारा चौथी बार कुर्सी पर बैठेंगे।
बार बार सर्टिफिकेट, ईमानदारी के सर्टिफिकेट का जिक्र आ रहा है। एक सवाल ये भी बनता है कि दोष का फैसला तो अदालत सुनाती है ना कि चुनाव सुनाते हैं, चुनाव से दोषी का फैसला होता है।
देखिए, हमारे देश में जनता की अदालत से ऊपर कुछ नहीं। कोर्ट ने तो ऑलरेडी एक तरह से, अगर आप सुप्रीम कोर्ट का या ईडी कोर्ट का ऑर्डर पढ़ेंगे तो एक तरह से उन्होंने तो सीबीआई और ईडी पर काफ़ी कड़ी टिप्पणियां की ही हैं बेल देते हुए। आज तक जो ये पूरा भाजपा कार्यालय में तथाकथित शराब घोटाला लिखा गया था, इसमें कहीं चवन्नी का प्रमाण मिला नहीं। और पीएमएलए केस में मनी लॉन्ड्रिंग का प्रमाण होना ज़रूरी है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है कि आप ब्लैक मनी को वाइट मनी, कहीं से आपने पैसा चुराया, उस ब्लैक मनी को आपने वाइट मनी किया, ऐसा कहीं कोई प्रमाण नहीं मिला। देश की टॉप एजेंसीज ने पूरा प्रयास कर लिया, हमारे किसी नेता के यहाँ पे उन्होंने रेड नहीं छोड़ी, 500 रेडें हो गई, पता नहीं कितनी अनगिनत उन्होंने कार्रवाई कर ली, कुछ नहीं मिला।
जी।
ये आज की बात नहीं है, शुंगलू कमेटी की भी कार्रवाई बैठी थी हमारे ऊपर, तब भी हमारी 400 फाइलें खंगाली गई थी, कुछ नहीं मिला। भाजपा हम पे पता नहीं क्या क्या आरोप लगाती रहती है, आज तक कोई प्रमाण नहीं मिला। तो हम अब अपनी जनता के बीच जाकर ही प्रमाण लेकर आएंगे और तभी मानेंगे।
क्या ये इस्तीफा सुप्रीम कोर्ट की शर्तों में उलझने की वजह से तो नहीं दिया गया? क्योंकि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल की जमानत के बाद शर्तें लगाई थी कि वो किसी सरकारी फाइल पर हस्ता-, हस्ताक्षर नहीं कर सकते, सचिवालय नहीं जा सकते, क्या इन्हीं सब में उलझने की वजह से तो इस्तीफा नहीं दिया गया?
देखिए, क्या है कि भाजपा दुष्प्रचार करती है।
जी।
भाजपा ने ये दुष्प्रचार किया है कि सुप्रीम कोर्ट ने फाइलें साइन करने से मना किया है। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी जैसे सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट एक चुने हुए इलेक्टेड मुख्यमंत्री की पावर्स को कभी सीमित नहीं कर सकता। ये हमारे कानूनी रूप से एक तरह से आप कहिए अलाउड नहीं है।
जी।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप सिर्फ वही फाइलें साइन कर सकते हैं जो एलजी के पास जाती हैं। दिल्ली में वैसे भी Arvind Kejriwal जी सिर्फ वही फाइलें साइन करते थे जो एलजी के पास जाती थी। आ, जैसे दिल्ली में यूटी स्ट्रक्चर है तो Arvind Kejriwal जी के पास तो कोई मिनिस्ट्री थी नहीं, जो मिनिस्टर्स हैं उनके पास जो पोर्टफोलियो थे वही अपनी फाइलों पे साइन करते थे, और Arvind Kejriwal जी केवल उन्हीं फाइलों पर साइन करते थे जो एलजी के साथ पास जानी होती है।
जी। हम्म।
आज भी वो वही फाइलें साइन करते हैं, तब भी वही फाइलें साइन करते थे। तो ये भाजपा का दुष्प्रचार है कि फाइल साइन नहीं कर सकते। तो भाजपा पहले कहती है इस्तीफा दो, इस्तीफा नहीं देना दे सकते, अब दे दिया तो उसके उनके टाइमिंग पर सवाल है उनको, तो चिट भी मेरी पट भी मेरी तो नहीं चलेगा।
इसके साथ भाजपा दो और सवाल उठा रही है, मुझे वो याद आ रहा है कि उन्होंने एक सवाल तो उठाया है कि मुख्यमंत्री को इस्तीफा तब देना चाहिए था जब आरोप लगे, ये तो आपने साफ कर दिया। दूसरा सवाल एक और जो उन्होंने उठाया कि अगर इस्तीफा देना ही था तो पूरा इस्तीफा देना था, वो विधानसभा को भंग करते, चुनाव होते, उस तरह से इस्तीफा देना था। इसमें आपका मुख्यमंत्री भी अब आपका ही चुन लिया गया, तो इसमें चिट भी आपकी और पट भी आपकी, इसका जवाब क्या देंगे आप?
देखिए, मुख्यमंत्री जो अभी आतिशी जी हैं उनको बनाया गया है, उनको एक बहुत सर्वसहमति से उनको मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है और इसलिए किया गया है कि जो एलजी दिल्ली में लगातार प्रयास करते हैं कि दिल्ली को जो सेवाएँ मिलती हैं, दिल्ली के लोगों को जो मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी, मुफ्त महिलाओं को बस यात्रा, मुफ्त बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा, अच्छी उच्चतम स्तर की शिक्षा, मुफ्त शिक्षा और अच्छा हेल्थ केयर मोहल्ला क्लिनिक के द्वारा या बाकी गवर्नमेंट सरकारी स्कूलों, सरकारी अस्पतालों के द्वारा मिलता है, उसको किसी तरह रोका जाए।
हम्म।
पिछले चुनाव में हमने देखा कि मोहल्ला क्लिनिक में फंडिंग रोक दी एलजी ने।
जी।
अब हम देखते हैं कि कुछ डीजेबी के कार्य हैं, वहाँ फंडिंग रोक देते हैं एलजी। अब हम देखते हैं कि बिजली के पीछे पड़ी हुई है भाजपा, क्योंकि बिजली ये अप, भाजपा अपने किसी भी स्टेट में मुफ्त बिजली नहीं दे पाते।
जी।
मुफ्त बिजली छोड़िए, कल की नोटिफिकेशन आई कि भाजपा के उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार आ, बिजली के दाम
हम्म।
Two two hundred two fifty times करना चाह रही है और प्रपोजल आया है कि वन वन किलोवाट की जो बिजली है वो जो एक बहुत गरीब व्यक्ति के पास सिर्फ वन किलोवाट बिजली का साधन है उसको भी वो ढाई सौ गुना बढ़ा रहे हैं और जो पाँच किलोवाट है फॉर एग्जांपल उसको वो एक सौ अट्ठारह गुना बढ़ा रहे हैं।
जी।
सोचिए आप, यहाँ मुफ्त बिजली मिलती है, वहाँ पे आठ घंटे बिजली के पावर कट लगते हैं और दाम इतने ज्यादा हैं। आप सोचिए देश की राजधानी दिल्ली में आप बैठे हैं, दिल्ली में सबसे कम महंगाई, दिल्ली में प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा, दिल्ली में मुफ्त बिजली, और जिनको जो मुफ्त बिजली के स्लैब से बाहर है उनको देश की सबसे सस्ती बिजली दिल्ली की राजधानी में मिलती है।
जी।
सोचिए, तो इस मॉडल से भाजपा को प्रॉब्लम है क्योंकि उनके राज्यों में तो आठ आठ घंटे के पावर कट लग रहे हैं और बिजली के बिल इतने बड़े बड़े आते हैं, तो वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके इस मॉडल को रोको। तो उन्होंने अब उन ये एलजी द्वारा उनका ये प्रयास चलता रहता है और आतिशी जी का यही रोल रहेगा कि एलजी के ऐसे प्रयासों को जहां वो दिल्ली की सुविधाएं बंद करना चाहते हैं या भाजपा के ऐसे प्रयासों को जो वो षड्यंत्र करने की सोचते ही रहते हैं क्योंकि उनकी है ही नेगेटिव और रिग्रेसिव पॉलिटिक्स, वो सोच नहीं पाते पॉजिटिव, तो किसी भी तरीके उनको भाजपा को ये करने से रोकना है हमें दिल्ली में, आतिशी जी ये सुनिश्चित करेंगी।
आपने अभी अभी मुख्यमंत्री आतिशी के रोल के बारे में बताया। मुख्यमंत्री आतिशी का मुझे वो बयान याद आ रहा है जब उन्होंने, जब वो उनका नाम लिया गया था मुख्यमंत्री पद के लिए और वो बाहर आकर सबसे पहले उन्होंने बयान दिया तो उन्होंने कहा कि सबसे इम्पोर्टेंट रोल मेरा ये रहेगा कि मैं दिल्ली की जनता के अधिकारों की रक्षा करूंगी। तो क्या दिल्ली की जनता को किसी चीज़ से खतरा है?
हाँ, सबसे बड़ा खतरा दिल्ली की जनता को दिल्ली के एलजी से है, जो एक जो हर संभव प्रयास करते हैं कि दिल्ली में मिल रही सुविधाओं को रोका जाए।
जी।
वो हर संभव प्रयास करते हैं कि दिल्ली में मिल रही फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री महिलाओं को मिल रही बस यात्रा, फ्री बुजुर्गों को मिल रही तीर्थ यात्रा, अच्छी शिक्षा, फ्री शिक्षा, अच्छे इलाज और फ्री इलाज को किसी भी तरीके रोकिए। इसके मैं आपको दो उदाहरण दे सकती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, फरिश्ते स्कीम दिल्ली में थी।
जी।
फरिश्ते स्कीम में दिल्ली का कोई भी नागरिक अगर किसी जख्मी व्यक्ति को सड़क पर देखे तो उनको जाकर वो हॉस्पिटल में एडमिट करते और उससे उनको रिवॉर्ड तो मिलता ही, पर पुलिस से भी कोई उनकी जवाबदेही, मतलब तंग पुलिस जिस तरह से कर सकती थी वो अलाउड नहीं था।
जी।
ये स्कीम रोक दी भाजपा ने। इसमें क्या प्रॉब्लम थी? भाजपा ने पिछले चुनाव में आपको ध्यान होगा मोहल्ला क्लिनिक में मिल रही दवाइयों को रोक दिया, डॉक्टर की सैलरीज को रोक देते हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि देखिए फॉर एग्जाम्पल कल ही एक नोटिफिकेशन आया उत्तर प्रदेश में कि उत्तर प्रदेश में बिजली अब 250 टाइम्स ज़्यादा महंगी होगी।
हम्म। जी।
पहले तो वहाँ आठ घंटे के पावर कट लगते हैं और ऊपर से आप इतनी बड़ी मार झेलो। वहीं पे दिल्ली में आपको 200 यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है। अब दिल्ली में जब बिजली मुफ्त मिलती है उसके बाद जो लोग उस स्लैब में क्वालिफाई नहीं करते उनको पूरे देश में सबसे सस्ती बिजली दिल्ली में मिलती है। भाजपा इस मॉडल को कम्पीट नहीं कर सकती। जैसा मैंने बताया उत्तर प्रदेश में क्या कर रहे हैं वो, तो जब भाजपा इस मॉडल को कम्पीट नहीं कर सकती वो कोशिश करते हैं कि इस मॉडल को रोको, और वो हमेशा रिग्रेसिव और थोड़ी नेगेटिव राजनीति करते हैं, पॉजिटिव राजनीति नहीं करते भाजपा वाले। तो उनको चाहिए कि अगर हम दिल्ली में सारी महिलाओं को फ्री बस यात्रा दे रहे हैं तो मोदी जी को तो कहना चाहिए मैं पूरे देश में दूंगा, वो तो देश के प्रधानमंत्री हैं, उनको कहना चाहिए मैं सब सारी महिलाओं को अपलिफ्ट करूंगा, एम्पावर करूंगा, जिसको काम करने जाना है उसको फ्री बस यात्रा होगी।
जी।
नहीं, उनको दिल्ली में फ्री बस यात्रा का विरोध करना है, कोई लॉजिक ही नहीं इस बात का। तो जनता के पैसे को हम तो बार बार कहते हैं कि हम जनता के ऊपर खर्च करेंगे, और मोदी जी खुले में इस मॉडल के खिलाफ है, वो सिर्फ अपने पूंजीपति मित्रों का फायदा पहुंचाना चाहते हैं। तो ये दो कॉन्ट्रास्टिंग मॉडल हैं और भाजपा का ये प्रयास रहता है कि किसी भी तरीके आम आदमी पार्टी को रोको, और यही आतिशी जी सुनिश्चित करेंगी कि भाजपा अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाए।
आम आदमी पार्टी का एक फैसला है, जो फैसला लिया कि आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्या ये जनता के साथ धोखा नहीं होगा? जन, दिल्ली की जनता के साथ जिन्होंने मुख्यमंत्री के फेस के तौर पर Arvind Kejriwal को चुना और अब उन्हें मुख्यमंत्री आतिशी मिली हैं।
देखिए, आतिशी जी ने खुद ही कहा कि दिल्ली का चुनाव हमने Arvind Kejriwal जी के नाम पर जीता था और आगे वाला चुनाव भी हम बहुत साफ कह रहे हैं कि Arvind Kejriwal जी ही चौथी बार हम सुनिश्चित करेंगे कि मुख्यमंत्री बने।
जी।
अभी उन्होंने, भाजपा ने कितनी ऑब्स्टिकल्स क्रिएट की सोचिए हमारे लिए, कितना कीचड़ हम पे मला सोचिए, कहीं कोई प्रमाण नहीं मिला। हमारे नेताओं को 23 महीना 17 महीना बिना ट्रायल के, बिना प्रमाण के जेल में रखा। तो जो एक व्यक्ति जिसने सिर्फ नाम और ईमानदारी कमाई हो, तो उसके लिए ना उस नाम से और ईमानदारी से ऊपर कुछ होता नहीं है। इसलिए मुख्यमंत्री जी ने, पूर्व मुख्यमंत्री जी ने ये फैसला किया कि वो अपना पद त्यागेंगे, जैसे उन्होंने अपना आईआरएस कमिश्नर का जॉब त्यागा, जैसे उन्होंने 49 डे की सरकार बनी थी तब नैतिक, नैतिकता के आधार पर पद त्यागा। और इस बार Arvind Kejriwal जी ने हमारी राजनीति में ना एक बहुत बड़ा पैमाना सेट किया है ईमानदारी का। आप सोचिए भाजपा का कोई आ, मंत्री, मुख्यमंत्री, नेता कोई ऐसा करेगा कभी? कुर्सी से चिपके रहते हैं सारे, खरीद फरोख्त करते हैं कुर्सी से चिपके रहने के लिए। तो Arvind Kejriwal जी भाजपाइयों की समझ से बाहर हैं।
अच्छा, Arvind Kejriwal का भी एक बयान मुझे याद आ रहा है, 15 सितंबर की बात है, जब उन्होंने इस्तीफा देने का ऐलान किया था कि 48 घंटे में वो इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने साथ में एक मांग भी की थी, नवंबर में चुनाव करवाने की मांग। तो नवंबर में चुनाव करवाने की मांग क्यों की गई?
देखिए, भाजपा खुद इतना बड़ा शगुफा छोड़ रही है, वन नेशन वन इलेक्शन, तो करवा लेना अब चुनाव, तीन तीन स्टेट्स के करवा लें, दिल्ली, महाराष्ट्र, झारखंड के इकट्ठे करा लें, उनसे यही नहीं होगा।
हम्म। मगर झारखंड और महाराष्ट्र का टेनर तो अभी खत्म हो रहा है नवंबर में, दिल्ली का तो 23 फरवरी तक चलेगा, फिर जल्दी चुनाव क्यों?
देखिए, फिर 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 लीगैलिटी और सेक्शन में जाना पड़ेगा। सेक्शन 15 के हिसाब से तो छह महीना पहले आप अनाउंस कर सकते हो, तो दिल्ली का फरवरी और छह महीना पहले लगा लीजिए, तो लीगैलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म।
पर मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि भाजपा शगुफा मास्टर है, उनका ये शगुफा था। वो तीन स्टेट्स के चुनाव तो एक साथ करा नहीं सकते, पूरे देश क्या क्या करेंगे? हमारे देश को जरूरत है वन नेशन वन एजुकेशन। जो शिक्षा प्रणाली एक करोड़पति के बच्चे को मिल रही है वो गरीब के बच्चे को मिलनी चाहिए, तब कहीं जाकर समानता आएगी, तब कहीं जाकर हम आगे बढ़ेंगे। जो इलाज एक गरीब के बच्चे को मिल सकता है, जो एक इलाज एक अमीर के बच्चे को मिलता है, वही गरीब के बच्चे को मिले, ताकि, क्योंकि सबकी हेल्थ इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आप सोचिए कि कितने बुरे विजुअल्स दिखते हैं, हम इंटरनेट पर देखते हैं कि चारपाई में उत्तर प्रदेश में या हरियाणा में चारपाई पे मरीज को ले जाकर दो-दो किलोमीटर तक ले जाया जा रहा है, कितने बुरी बात है ये। तो जिस तरह की सुविधाएं हमने दिल्ली में मुहैया कराती है, क्योंकि बेचारे उत्तर प्रदेश और हरियाणा के लोग यहीं आते हैं इलाज कराने, तो उसी तरह की हम चाहते हैं कि हर जगह हो। तो देश की डिमांड है वन नेशन वन इलाज, वन नेशन वन एजुकेशन।
चुनाव की बात चल रही है, अगर मान लीजिए कि आम आदमी पार्टी फिर सरकार बनाती है, तो फिर सरकार अगर बनती है आम आदमी पार्टी की, Arvind Kejriwal ही मुख्यमंत्री बनेंगे।
मान लीजिए नहीं जी, जी, निश्चित तौर पर।
तो निश्चित तौर पर क्या एक महिला मुख्यमंत्री को कुर्सी से हटाकर Arvind Kejriwal का मुख्यमंत्री बनना मुश्किल नहीं होगा?
देखिए, हमारी पार्टी में ना कोई भी सत्ता लोभ से नहीं आया। आप सोचिए कितने लोग ऐसे हैं, आप कोई और नेता बता दीजिए जो मुझे कहता हो कि अगर तुम सीट चाहते हो तो आम आदमी पार्टी में मत आना।
हम्म।
भाजपा में ऐसा बोलेंगे पूरी भाजपा खाली हो जाएगी। हमारे मुख्यमंत्री बहुत साफ कहते हैं कि आप अगर देश के लिए आगे चलना चाहते हो, अगर आप ये यातनाएं सहने को तैयार हो, अगर आप जेल जाने को तैयार हो, तो आम आदमी पार्टी में आना। सोचिए, तो ये इसलिए हमारे लिए किसी के लिए भी सीट, पद, पोजीशन इंपॉर्टेंट नहीं है। हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है कि Arvind Kejriwal जी की विजन को एग्जीक्यूट करना है, उसके लिए जो लगे।
बीजेपी एक सवाल लगातार पूछ रही है कि Arvind Kejriwal बंगला कब खाली करेंगे, उनका जो सीएम आवास है उसे, क्योंकि पहले आम आदमी पार्टी ने कहा, संजय सिंह आके कहते हैं कि एक हफ्ते में बंगला खाली करेंगे, बाद में बयान आता है कि कुछ हफ्तों में बंगला खाली करेंगे। कब बंगला खाली होने वाला है?
निश्चित तौर पर मेरे ख्याल से अब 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 तेरह दिन का समय है, पंद्रह दिन के अंदर कर देंगे।
हम्म।
पर हाँ ये है, देखिए आप अगर अभी सड़क पे जाएंगे ना, आप Arvind Kejriwal जी के बारे में पूछेंगे, हर कोई कहेगा कि उनका दिल उनके लिए खुला है, उनका घर उनके लिए खुला है। पर Arvind Kejriwal जी राष्ट्रीय संयोजक भी हैं आम आदमी पार्टी के, तीन बार के मुख्यमंत्री तो रहे ही, पर पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक भी हैं।
हम्म। जी।
तो जिस तरह से बीएसपी की राष्ट्रीय संयोजक मायावती जी, जिस तरह से कांग्रेस के राष्ट्रीय संयोजक खड़गे जी, जिस तरह से भाजपा के राष्ट्रीय संयोजक जेपी नड्डा जी, इन लोगों को सरकारी बंगला अलॉटेड है, वैसा ही कुछ एज अ कार्यकर्ता मैं केंद्र सरकार से डिमांड करती हूँ कि जल्द से जल्द Arvind Kejriwal जी के लिए भी अलॉट किया जाए, क्योंकि वो एक राष्ट्रीय संयोजक हैं, उनसे आप जैसे पत्रकार मिलने जाते हैं, मुझ जैसे कार्यकर्ता मिलने जाते हैं, हर तरफ देश के कोने-कोने से नहीं ग्लोबली लोग उनसे मिलना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने सिस्टम परिवर्तन किया, उनके पास जनता अपनी प्रॉब्लम्स लेके जाती है, वो बहुत कनेक्टेड रहते हैं जनता से, सुबह से शाम वहां पे भीड़ रहती है।
हम्म। जी।
तो इसलिए मैं एज अ कार्यकर्ता भी डिमांड करती हूँ कि बिना राजनीति किए जिस तरह के घर और सुविधा नहीं है, साधन है ताकि लोग मिल पाए, जिस तरह के साधन आपने बाकी पार्टियों के राष्ट्रीय संयोजकों के लिए किए हैं, वैसे ही बिना राजनीति किए Arvind Kejriwal जी के लिए भी करें।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी। एक सवाल और मेरा, आ, क्या मुख्यमंत्री atishi बंगले में शिफ्ट होंगे सीएम आवास में?
देखिए, घर मैंने आपको बताया, मैं आपको फिर कह देती हूँ, घर, बंगला, गाड़ी, ये आम आदमी पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, किसी भी पोस्ट होल्डर के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है।
हम्म।
हम लोग राजनीति में इस सब के लिए नहीं आए थे। This is not our goal. ये भाजपा का मॉडल है। आप पिछले दस साल का कार्यकाल उठाकर देखेंगे ना, तो भाजपा ने अपनी जेबें इतनी भरी हैं कि हर महीना चुनाव करा सकते हैं वो। पर हमारा वो मॉडल नहीं है। This is not at all important to us. हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि देश के हर बच्चे को टॉप और फ्री शिक्षा मिले।
लगातार एक शब्द का इस्तेमाल हो रहा है जब से नई मुख्यमंत्री का ऐलान हुआ है, खड़ाऊ मुख्यमंत्री। पहले आम आदमी पार्टी ने जिक्र किया कि भरत से तुलना की आतिशी जी की, कि वो भरत हैं और उसी तरह से वो उनका सत्ता संभालेंगी। एक जिस तरह से, क्योंकि भरत ने तो खड़ाऊ रखकर ही सत्ता चलाई थी, तो बीजेपी बोल रही है कि खड़ाऊ से तुलना की जा रही है। क्या एक संवैधानिक पद की तुलना करना खड़ाऊ से, क्या ये सही होगा?
देखिए, बीजेपी को जो बोलना बोलने दीजिए, बीजेपी की बातों में दम कहाँ है? वो तो बोले थे कि पंद्रह करोड़ आपके अकाउंट में भी आएंगे और दो करोड़ जॉब्स भी आपको मिलेंगी प्रति महीना। उन्होंने तो बताया था कि रुपए की कीमत डॉलर के बराबर होगी, उन्होंने कहा था पेट्रोल आपको पैंतीस रुपए में मिलेगा। फिर आप बीजेपी की बातों पर जा रहे हैं। बीजेपी की बातें छोड़ दीजिए, अब देश समझदार हो चुका है, उनको पता है कि गारंटी सिर्फ Arvind Kejriwal देते हैं और Arvind Kejriwal जो कहते हैं वो करते हैं।
अच्छा, एक और बयान मुझे आम आदमी पार्टी का ही याद आ रहा है, जब आम आदमी पार्टी कहती थी कि इस केस में जमानत मिलना ही बेगुनाही का सबूत है, अब क्यों फिर मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया गया?
जी, जैसा मैंने कहा, देखिए कि कीचड़ अगर आप किसी के नाम पर फेंकोगे ना, जिसने सिर्फ नाम कमाया हो, तो सर अब उस प्रतिज्ञा पे निकल गए हैं कि मैं अब अपनी जनता से ही ईमानदारी का सर्टिफिकेट लेके आऊंगा। उनको मतलब नहीं है पोस्ट से, या तो उनके लिए छोड़ना भी आसान है। कौन छोड़ता है? एक चपरासी अपनी नौकरी नहीं छोड़ता। नौकरियां मिलना आसान है आज की डेट में, कुछ आसान नहीं है। बट Arvind Kejriwal जी को कभी भी मोह नहीं था सीट से, इससे, तो he is back to what he does best. मैं लोगों को समर्पित हूं, मैं देश को समर्पित हूं, और वो वही करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका जागरण से बातचीत के लिए। हमारे साथ आम आदमी पार्टी की राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता priyanka kakkar जी मौजूद थी, जिन्होंने हर सवाल का बेबाकी से जवाब दिया। फिलहाल के लिए इतना ही। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दैनिक जागरण। नमस्कार।